Bike चलाने से पहले आप सब लोगों को एक ज़रूरी बात बोलना चाहूँगा कि कृपया करके जब भी बाइक चलाए हेलमेट ज़रूर पहने। Thank you. Yeah it's me Jerry. So hello guys, welcome to my channel, welcome to my another video. तो आज के वीडियो में कोई व्लॉग नहीं होने वाला। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप दस मिनट में या पंद्रह मिनट में, पाँच मिनट तो नहीं कहूँगा गाइस, पर दस मिनट में या पंद्रह मिनट में एक बाइक को चलाना सीख सकते हो। बेसिकली हम बाइक चलाना सीखेंगे चार स्टेप में कि बाइक्स में क्या क्या होते हैं। उसके बाद वाले स्टेप में, स्टेप टू में देखेंगे ये काम कैसे करता है, ये सब चीज़ें काम कैसे करता है ऐसे, और उसके बाद देखेंगे जे हम कैसे बाइक को चला सकते हैं। तो आ जाओ वीडियो में पूरा बने रहो, वीडियो को पूरा वॉच करो, मस्त मज़ा आएगा। स्टेप नंबर वन, बाइक्स में क्या क्या है आप लोग देख सकते हो। पहली बात तो बाइक में चार चीज़ें होती है। क्या होती है मैं आप लोगों को बताता हूँ। आ जाओ बाइक की सीट पे बैठते हैं। बाइक के सीट पे बैठने के बाद आप बाइक को राइड करोगे तो हमारे चार चीज़ें, चार चीज़ बोला था, एक राइट हैंड में, एक लेफ्ट हैंड में, एक लेफ्ट लेग पे, एक राइट लेग पे। ओके, सो बेसिकली हमारे पास चार चीज़ें हैं। तो देखते हैं चार चीज़ क्या क्या है। जो मैंने स्टेप वन में बताया था, चार चीज़ हमारे पास बाइक में क्या क्या है वो हम देखेंगे। तो पहला होता है राइट हैंड में ब्रेक लीवर, जो कि सामने का ब्रेक लीवर होता है। सामने का अगर ये पुश करोगे तो सामने से बाइक रुकेगी। ओके, और ये है बाइक का पिकअप। पिकअप कह लो, रेस कह लो, थ्रोटल कह लो, कुछ भी कह लो, काम इसका एक एक ही है, बाइक को थ्रो करना, आगे की तरफ मूव करने में पावर देना, इंजन को पावर देना। और इसके आगे तो ब्रेक है ही, आपने देखा ही। राइट हैंड का तो काम हो गया, आ जाओ राइट लेग पे। पीछे का ब्रेक, ये पीछे का ब्रेक है, मतलब हमारे राइट पार्ट में, राइट हैंड में सामने का ब्रेक, राइट लेग पे पीछे का ब्रेक। ओके, नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं हमारे लेफ्ट पार्ट की तरफ। तो लेफ्ट पार्ट में हमारे पास है, ये है क्लच। ये वाला ब्रेक था तो ये वाला क्लच है। और क्लच के साथ साथ अगर हम लेफ्ट पैर पर आ जाते हैं तो ये है गियर। ओके, तो चार चीज़ें एक बार फिर से रिमाइंड कर लेते हैं। Front brake, throttle, rear brake, clutch, gear. हो गया, चार चीज़ें हो गया, खत्म। अब आ जाते हैं सेकंड स्टेप पे, स्टेप नंबर टू, कि क्या कैसे ये काम करता है, ये चीज़ का क्या काम है। उसके बाद स्टेप थ्री होगा कि कैसे हम चलाएंगे। तो स्टेप नंबर टू में आगे बढ़ते हैं। स्टेप नंबर टू में हम देखेंगे कि कैसे कैसे काम करता है। तो पहले बताया था फ्रंट ब्रेक के बारे में। तो फ्रंट ब्रेक गाड़ी को रोकने में काम करता है। फ्रंट ब्रेक फ्रंट ब्रेक का काम ही है बाइक को रोकना, और सामने वाला ब्रेक, पीछे वाला ब्रेक सिर्फ गाड़ी को रोकने में काम आता है। और तो होपफुली आपको ब्रेक्स का पार्ट समझ आ गया है। और ये है बाइक का पिकअप। पिकअप कह लो, रेस कह लो, थ्रोटल कह लो, कुछ भी कह लो, काम इसका एक एक ही है, बाइक को थ्रो करना, आगे की तरफ मूव करने में पावर देना, इंजन को पावर देना।
ऐसे होता है। और इसके आगे तो ब्रेक है ही, आपने देखा ही, थ्रॉटल ब्रेक और पीछे वाला ब्रेक हो गया। आ जाओ लेफ्ट पार्ट की तरफ। लेफ्ट पार्ट में आते हैं। लेफ्ट पार्ट में हमारे लेफ्ट हैंड पे है क्लच, ये है, और नीचे है गियर लीवर। एंड ओके, तो पहले क्लच को समझते हैं। क्लच का काम क्या है? तो क्लच हमारे इस तरीके से काम करता है। अगर जब आप क्लच को इस तरीके से दबाओगे और छोड़ोगे, क्लच दबाने से क्या होता है, ये मेरा ये वाला हाथ इंजन है और ये वाला हाथ व्हील है। ओके, तो क्लच जब ये मेरा छोड़ा हुआ है तो दोनों कंबाइन है। ओके, तुम इसे दबाते हो तो ऐसा अलग हो जाता है, व्हील से इंजन अलग हो जाता है, और ऐसे छोड़ देते हो तो दोनों कंबाइन हो जाता है। बाइक मतलब रनिंग में होगी, एक गियर में होगी, सोचो आप सेकंड गियर पे चला रहे हो, गियर मैं अभी बाद में समझाऊंगा इसके बाद। तो अगर आप सेकंड गियर में चला रहे हो, गियर शिफ्ट करने के पहले आपको क्लच दबाना पड़ेगा। क्यों? क्यों दोनों मिले हुए हैं, दोनों को अलग करना होगा, फिर गियर शिफ्ट करना होगा और क्लच छोड़ देने से फिर एक हो जाएगा। क्लच अगर आप पकड़े हो तो ऐसे अलग हो जाएगा, तो थ्रॉटल का कोई रिस्पॉन्स नहीं होगा, होगा बाइक के स्पीड के ऊपर। ओके, क्लच का काम सबसे इम्पोर्टेंट है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है बाइक में क्लच। ये वाला ये है बाइक का क्लच। तो इसमें क्या होता है, बाइक चलाना इजी हो जाए तो इसीलिए बोल रहा हूँ कि एक इमेजिन कर लो, इधर एक लाइन है, ऐसा इमेजिन कर लो, ऐसा एक लाइन इधर है, ये है इसका रिलीज लाइन। साइड पे आप खींचोगे तो इंजन से कनेक्शन टूट जाएगा व्हील का, और छोड़ दोगे तो कनेक्शन फिर से लग जाएगा। इसका काम ऐसा है। होपफुली आपको क्लच समझ आ गया होगा। खींचने से अलग होता है व्हील से और छोड़ देने से एक हो जाता है। तो तो काम मैंने आपको समझा दिया। अब आ जाओ गियर पे आते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ लेफ्ट हैंड से लेफ्ट पैर की तरफ आ जाते हैं। ये है हमारा गियर। गियर गियर तीन टाइप का होता है। कुछ गाड़ियों में गियर एकदम सब नीचे होता है, मतलब आगे सब आगे दबाने से, मतलब एक बार नीचे दबाओगे फर्स्ट गियर, दो दो बार दबाओगे सेकंड गियर, ऐसे सब गियर नीचे होता है। कुछ गाड़ियों में सब गियर ऊपर होता है, बिल्कुल अपोजिट, मतलब फर्स्ट गियर पे आपको ऊपर उठाना है, सेकंड गियर पे भी आपको ऊपर उठाना है, हर गियर ऊपर ही होता है। और कुछ मतलब ज़्यादातर बाइकों में one down four up gear होता है। मैं आपको सबसे टफ गियर पैटर्न सिखाने वाला हूँ जो वन डाउन फोर अप होता है। उसमें क्या होता है, आप एक एक गियर फर्स्ट गियर नीचे है, सेकंड गियर ऊपर है, बीच में न्यूट्रल है, मतलब फर्स्ट और सेकंड के बीच में न्यूट्रल होगा। आप कैसे इसको आइडेंटिफाई करोगे? रुको गाइस, मैं गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाता हूँ एक बार, वरना नहीं समझ आएगा। ये देखो, ये मुझे ये वन डाउन फोर अप वाला गियर पैटर्न है, तो मुझे फर्स्ट गियर लगाने के लिए इसको ऐसे नीचे की तरफ करना होगा। अब अब इसमें फर्स्ट गियर लग चुका है, ओके। और इसको मैं अगर ऐसे ऊपर उठाऊंगा तो सेकेंड गियर लग गया। तो अगर आप सोच रहे हो कि न्यूट्रल कहाँ पे है, न्यूट्रल ठीक इसके बीच में है। उसके लिए क्या करना होगा, ये फर्स्ट गियर मैंने किया और ये छोटा सा एक टच लगाया, न्यूट्रल हो गया। मैं गियर को अप करता हूँ तो सेकंड गियर में चला गया।
तो मुझे न्यूट्रल में लेने के लिए गाड़ी को क्या करना होगा, इसके नीचे एक छोटा सा टच देना होगा और ज़्यादा ऐसे उठाओगे तो सेकंड गियर में आ जाएगा।
सेकंड के बाद अप करना है तो थर्ड, उसके बाद फोर्थ।
तो मैंने तो आप लोगों को ये बता दिया कि गियर शिफ्ट कैसे करना है। अब गियर का काम बताता हूँ। गियर बेसिकली आपको एक स्पीड देता है। जब आपका बाइक फर्स्ट गियर में है तब आपका ज़्यादा टॉर्क प्रोड्यूस होगा। टॉर्क मतलब क्या है, पावर। बाइक में पावर, इंजन में ज़्यादा पावर है फर्स्ट गियर और सेकंड गियर में, ओके, तो ज़्यादा पावर होगा पर व्हील ज़्यादा तेज़ नहीं घूमेगा, क्योंकि इसका फर्स्ट और सेकंड गियर का काम ही ऐसा है, ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करना, व्हील को ज़्यादा घुमाना नहीं है। ओके, अब अगर सेकंड से थर्ड गियर पे उठ गया है तो इंजन का पावर धीरे धीरे व्हील के पावर से मैच होता जाएगा और व्हील ज़्यादा तेज़ घूमने लगेगा। तो इस बाइक में फाइव गियर है और फाइव गियर में फर्स्ट गियर पे ये पंद्रह तक जाता है, उससे ऊपर भी जाता है पर हम नहीं जाएंगे क्योंकि गियर बॉक्स को अच्छा रखना है। पंद्रह तक जाता है, उसके बाद आप सेकंड गियर पे शिफ्ट हो जाना। मतलब गियर का पैटर्न ऐसा होता है कि आप अगर लो स्पीड पे हो तो लो गियर होगा, अगर हाई स्पीड पे हो स्पीड अप करना है तो अप होगा। अब अगर आप एक लोकल रोड से चल रहे हो, रोड से एक चालीस पचास की स्पीड पे नहीं जाओगे, तब ऐसा करो कि आप सेकंड या थर्ड गियर पे रखो, फोर्थ गियर की ज़रूरत नहीं है। अगर आप उससे भी स्पीड अप करना चाहते हो तो आपका फोर्थ गियर काम में आएगा। एक इजी बात मैं समझाता हूँ, ये है स्पीड और ये है गियर। अगर स्पीड अप हुआ तो गियर भी अप होगा, स्पीड लो हुआ तो गियर भी लो होगा। एकदम ईजी है, एक साथ ही काम करता है दोनों। तो ये आपको गियर समझ में आ गया है। इसके बाद स्टेप नंबर थ्री पे बढ़ते हैं कि बाइक को हम चलाएंगे कैसे,
कि बाइक कैसे चलाना होता है। तो बाइक चलता है ये थ्रॉटल, ये क्लच और नीचे गियर के कॉम्बिनेशन से। तो देखेंगे कॉम्बिनेशन क्या है। तो तो इस बाइक को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये ये बटन मेरे राइट हैंड पे, ये है सेल्फ, किल स्विच मार के, ये है किल स्विच, स्विच मैं बाद में बताऊंगा। तो सेल्फ, अभी मैं हूँ न्यूट्रल पे और गाड़ी अभी ये है ऑन। तो मुझे चलने के लिए क्या करना होगा, फर्स्ट गियर नीचे, जैसा कि मैंने बोला था। अभी आप इन सब चीज़ों को एक साथ रिलेट कर पाओगे। तो फर्स्ट गियर नीचे, नीचे गियर शिफ्ट करने से पहले मुझे क्या करना होगा, क्लच को पकड़ना होगा, क्योंकि व्हील और इंजन को डिसकंटिन्यू करना होगा। तो क्लच पकड़ा, डिसकंटिन्यू अभी हो गया है, तो मैंने फर्स्ट गियर पे शिफ्ट कर सकता हूँ। देखो न्यूट्रल चला गया इधर से। तो अभी मैं इसको धीरे धीरे छोड़ूंगा और वो रिलीज लाइन याद है होगा ज़रूर, वो रिलीज़ लाइन को ये देखो रिलीज़ लाइन आ गया है, मतलब समझे, रिलीज़ लाइन को आप रिलेट कर सकोगे। ओके, और <clears throat> बाइक चलेगा आपका थ्रॉटल और रिलीज़ लाइन के कॉम्बिनेशन से। तो क्या करना है, थोड़ा थ्रॉटल, ये देखो आर पी एम मीटर देखो मेरा थोड़ा सा हाई है, अभी मैं रिलीज़ करूँगा तो धीरे धीरे बाइक मूव करने लगेगा और फिर से मैं थ्रॉटल दे दूँगा तो और मूव करने लगेगा। अभी मैं हूँ फर्स्ट गियर में, मुझे और थोड़ा गियर अप करना है, तो क्या करना है, फिर से क्लच पकड़ना है, डिसकंटिन्यू करना है, सेकंड गियर और फिर से टर्न।
और फिर से डन। अभी मुझे थर्ड गियर जाना है तो मैं क्या करूँगा, फिर से अभी मुझे और भी स्पीड अप करना है। क्या बोला था, gear up speed up, speed up करना है मुझे, तो फिर से डिसकंटिन्यू, क्लच पकड़ा, थर्ड गियर और छोड़ दिया। देख रहे हो कितना इजी है बाइक को रन करना। उसके बाद आप क्लच छोड़ दो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मुझे अभी फोर्थ गियर करना है तो फिर से देखा, और मैं अभी जा रहा हूँ, सोचो सडन मुझे ब्रेक ब्रेक लगाना आ गया तो मैं क्या करूँगा, फिर से क्लच पकड़ना होगा, ब्रेक लगाऊंगा, गियर डाउन कर दूंगा। क्यों? पैर ऑटोमेटिक गियर पे होना चाहिए आपका, क्योंकि मैंने क्या बोला था, speed up so gear up, speed down so gear down. बिल्कुल इजी फंडा है, एकदम इजी स्ट्रेट लाइन में चलना है। और अभी मुझे और स्पीड की ज़रूरत है, फिर से देखो क्लच पकड़ लिया, गियर अप, क्लच छोड़ दिया, रेस दे दिया। सिर्फ जब आप फर्स्ट गियर से शुरू कर रहे हो सिर्फ उस टाइम आपको याद रखना होगा थोड़ा सा आर पी एम, थोड़ा सा रेस दे के फिर आपको धीरे धीरे रिलीज लाइन की तरफ क्लच को ले जाना है, तो बाकी आपका बाइक रन करने लग जाएगा। तो मैं फिर से एक बार आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसा करना है। किल स्विच ऑन किया, गाड़ी को ऑन किया। मेरे को फर्स्ट गियर कहाँ डालना है, नीचे, क्योंकि ये bike one down five up कुछ सा सेटअप है, तो मेरे को फर्स्ट गियर नीचे डालना है। ये देखो मैंने क्लच अभी पकड़ा हुआ है, फिर से छोड़ना है रेस देके। ये देखो मेरा आर पी एम मीटर देखो धीरे धीरे। ओके, अभी मुझे सेकंड गियर करना है क्योंकि गाड़ी इससे ऊपर नहीं जाएगी, चौदह पे आ गया। फिर से सेकंड गियर किया, क्लच पकड़ के, और मैं चल दिया। अभी मुझे थर्ड गियर करना है, इसके ऊपर जाके क्लच पकड़ा जैसा हो रहा है, ये देखो। अभी मुझे डाउन शिफ्ट करना है तो ब्रेक ऑटोमेटिक गियर, फिर से
और डाउन शिफ्ट के टाइम भी आपको क्लच पकड़े रहना है।
बिल्कुल इजी फंडा है। एक बार अगर इस पार्ट से आपको समझ नहीं आ रहा है तो ये वाला पार्ट दो तीन बार देख लेना कैसा कैसा स्टेप है, आप लोगों को अच्छे से समझ आ जाएगा। इस वीडियो को अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। फिर से देख लो, मैं अठारह के स्पीड पे हूँ, बीस इसके ऊपर जाना है, क्लच पकड़ा, गियर अप, क्लच छोड़ दिया, पिकअप। ओके, बिल्कुल इजी है। डाउन शिफ्ट करना है हमें तो गियर ब्रेक ब्रेक लगाया, पिछले वाला या आगे वाला दोनों मिलके दबाना चाहिए। ये देखो धीरे धीरे क्लच छोड़ा, पिकअप। बिल्कुल इजी है गाइस, आप लोग भी कर सकते हो। तो सो होपफुली गाइस आपको स्टेप नंबर थ्री कैसे बाइक को चलाना है ये अच्छे से आ गया होगा। का जो जो भी क्वेरीज हो वगैरह कुछ भी हो तो कमेंट बॉक्स में लिख के बता दो, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। और बढ़ते हैं मेरे अगले स्टेप के ऊपर, स्टेप नंबर फोर, जो कि इंक्लूड नहीं था, मैंने बोला था बाद में ये स्विचेस डिस्क्राइब कर दूंगा। तो स्विचेस देखते हैं क्या क्या है। बर्चेस में हमारे लेफ्ट हैंड पे आ जाता है, ये है पास पास स्विच, मतलब आपको अगर किसी भी बड़े बड़ी गाड़ी को ओवरटेक करना हो तो इससे क्या होता है, तो इस वाले स्विच के बाद आते हैं इस वाले स्विच पे। ये ये है लो बीम, रास्ता देखने में मदद करता है, और ये है हाई बीम जो दूर का चीज़ें देखने के में मदद करता है। उसके नीचे आ जाते हैं, ये है इंडिकेटर, ये है लेफ्ट वाला इंडिकेटर, ये इसको दबाओगे तो राइट वाला जलेगा। आपको जिस तरफ भी मुड़ना है हमेशा इंडिकेटर देकर मुड़ो ताकि किसी को कोई तकलीफ़ ना हो, वो समझ सके कि आपको किस तरफ मुड़ना है। उसके नीचे आ जाते हैं, ये है हॉर्न, दबाने में ये हॉर्न करेगा, समझ रहे हो आप। है राइट पार्ट में ये वाला एक्सटर्नल स्विच जो कि लगाया हुआ है, क्योंकि बी एस सिक्स गाड़ियों में हेडलाइट का अलग से स्विच नहीं आता है, ऑटोमेटिक ऑन है, तो इस गाड़ी में ऑफ का एक स्विच लगाया हुआ है, इससे हेडलाइट ऑफ ऑन कर सकते हो। ये आप छोड़ दो। ये आता है राइट साइड में किल स्विच। अगर गाड़ी का मीटर कंसोल ऑन भी रहेगा, अगर सेल्फ दबाओगे तो किल स्विच के बिना सेल्फ नहीं लेगा, ठीक है। अब किल स्विच ऑफ कर दोगे तो गाड़ी बंद, ठीक है। और नीचे है तो ये तो सेल्फ स्विच देखा ही है सेल्फ की, और कुछ भी नहीं है। ये स्विचेस का काम ख़त्म हो गया हमारा।
ऑलराइट गाइस, तो होपफुली आपको ये वाला पूरा बाइक का हर कुछ आपको समझ आ गया होगा। अगर इसके बाद भी समझ नहीं आता तो कमेंट, आपका कोई भी क्वेरीज वगैरह हो तो कमेंट में बता सकते हो मुझे। होपफुली आपको बाइक कैसे चलाना है ये आपको पूरी तरीके से समझ आ गया होगा। और ये वीडियो थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव लगा हो तो आपके किसी
इस वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों से या जो बाइक चलाना नहीं जानते, सीखना चाहते हैं, आपको बोलते रहते हैं, तो उनसे शेयर कर सकते हो ताकि उन्हें भी थोड़ा नॉलेज मिल जाए। तो ज़रूर से ज़रूर शेयर कर देना। और
तो अगर मैं पूरी तरीके से आपको बाइक कैसे चलाना है ये समझा सका हूँ तो भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को एक लाइक कर देना और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना ताकि ताकि ऐसे भी और भी नए नए मज़ेदार वीडियोस आप मेरे चैनल पे देख सको।
तो मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही, ओवर एंड आउट।